सीयम साहब अपनी क्या बोल दिया कि जार्खन सरकार कोरोना से मरने वालों को फ्री में अब कफन उतलप्त कराईगी या बाते मुख्य मंतरी हेमन सोरे ने मंतरियों के साथ बैठक के दोरान कहीं उन्होंने कहा कि कोरोना की दूसरे संक्रवन में कई लोगों ने अपने सगे संबंधियों को खो दिया है मौत होने के बाद उन्हें कफन खरीदने में परिशानी आ रही है उन्होंने घोशना कर दी कि अब राज्य बासियों को कफन खरीदने की जरुवत नहीं है राज्य सरकार मुफ्ट में कफन उपलप्त कराएगी उन्होंने कहा कि जार्खन के लोग किसी मुसीबत से घबराते नहीं है या बयान सोशल मीडिया पर ट्रोल हो रहा है भाज का प्रवक्ता कुनाल सारंगी ने कहा कि या दुर्भाग्य पून है सरकार ने लोगों को दवाई और इलाज के लायक नहीं समझा लोगों को को त्रोंव कि कफन के कादम गईसान सरकार की प्राकर मिक्ता जन स्वास्तना होकर मृत्यूं कर्वन हो गई है सरकार के मंत्रियों ने कोरोना संक्रमन को राजनितिक अखाड़ा बना कर छोड़ दिया है ग्रामीन इलाकों में टीगा करन की रफ्तार काफी कम है हेमन सरकार के मंत्री सिर्पन का राप्मक प्रचार में लगे है कि निर्ने लेते हैं कि आज में किसी को भी कफन खरीदने के जुरत नहीं पड़ेगी सबी लोगों को कफन मुफ्त दिया जाएगा इसका निर्ने लिया जाता है वेल्कम यूफ नेवर नोन वेल्कम तु एजर्णी यूफ नेवर इमाजिन्द वेल्कम तु अरेबिया साओडी दो गड़ों वाले शोचाले के बारे में सुना है नहीं सुना हाई ये सम्झाते हैं देखिए दो गड़ा बनाईए पहले वाला जब मल से भर जाएगा ना तो ये चालू हो जाएगा और साल भर के अंदर इसके अंदर जो मल है ये खाद बन जाएगा इसे खाली कर दीजे पैसी तरह सुचाले जो है वो अजीवन चलता रहा ना बीवारी फाय लेगी नवद्पूर्ट पैसी अरे वो सप्टिक टान से कही कुना सच्टा हाँ क्या समझेगे सुचाले दो कट्टों वाला ही बन वाला कर दो कर दो कि कुनुए जो है। गहाँ कर दो से को कfry प्रेंचों करते हैं झाल झाल